नमस्कार दोस्तो, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का साहित्य जोती में आज की इस वीडियो में हम लोग West Bengal Board syllabus of class 5 यानि की कक्छा पांच वी की जो English subject की syllabus है उसको देखेंगे इसमें हम लोग first summative, second summative और third summative यानि की तीनों summative के जो syllabus है उसको एक साथ देखेंगे तो आएए वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले English का first summative, ठीक है चलिए पहले आप देख सकते हैं यहां पर इसमें दो किताबे हैं एक आपका butterfly दूसरा wings तो इसमें सबसे पहले first summative के देखेंगे first summative में सबसे पहले आप लोगों काने वाला है reading comprehension 3 यानि कि यहां पर जो chapters दिये गए हैं जैसे सबसे पहला है revision lesson ठीक है यानि कि आपने पिछले class में जो chapters पढ़े हैं उसके ही कुछ revisions है इसके बाद lesson 1 गांधी दमहात्मा और उसके बाद आप देखेंगे यहां पर lesson 2 a feet on a feet ठीक है इसके बाद lesson 3 फूल मनी इंडिया यहां पर epistrophies होगा फूल मनी इंडिया ठीक है यह जो आपके तीन chapters है जो कि आपके first emittre में आने वाले हैं इससे आपका एक तीन passage आएगा ठीक है तीन passage आएगा exam में इसके बाद हम यदि grammar और vocabs की बात करें तो उसके अंदर आपका एका punctuation w h words sentence और its part यानि sentence और उसके भाग इसके बाद article आप जानते हैं a and the और उसके बाद nouns gender यानि की link और pronoun यह आपका butterfly से आने वाला है किससे आने वाला है किससे आने वाला है आपका butterfly से ठीक है आपकी जो butterfly English के किताब है वो और उसके बाद दूसरा आपका wings है wings वाली किताब से आपको practice करना है page number 1 से लेके 53 तक यह आपका first summative का syllabus है first summative में इतना आएगा इसके बाद आईए हम लोग second summative में देखते हैं second summative में आप देख सकते हो second summative evaluation जो है इसके अंदर भी आपकी जो butterfly की किताब है उससे आपका आने वाला है reading comprehension scene scene का मतलब होता है आपकी जो पठे पुस्तक है जिस किताब को आपने class में पढ़ा है उससे कोई passage उठा के आपको दे दिया जाएगा तो इस बार कौन-कौन से यानि कि second summative में कौन-कौन से आने वाले हैं पहला है lesson 4 memory in marvel इसके बाद lesson 5 my school days lesson 6 the clever monkey और lesson 7 the rebel poet और फिर lesson 8 buildings to remember यह आपके जो किताब है butterfly उससे आएगा ठीक है यह butterfly से यह आपका क्या आएगा reading passage यानि कि comprehensive दिया जाएगा एक कोई part उठा के आपको दे दिया जाएगा उसको पढ़के फिर उससे question answers रहेंगे वह आपको solve करना पढ़ेगा ठीक है वह passage को पढ़ पढ़के ही इसके बाद अगर हम grammar की बात करें तो grammar में आपका आने वाला है adjective, preposition, sentence and its part जो कि आपने first summative में भी देखा था present continuous tense, contracted forms, linkers, verb and its forms ठीक है यह आपका grammar में से आने वाला है इसके बाद अगर हम writing skill की बात करें तो writing skill में से describing yourself, dialogue writing, story writing, describe experience, यह आपका writing skill में आएगा और फिर जो आपकी दूसरी किताब है wings, wings में इस बार आपको practice करना है page number 54 से लेके 130 तक, इतना आपका second summative में आएगा, आईएव हम third summative की बात करते हैं, third summative जो कि आपकी आखरी exam होगी, उसमें butterfly से फिर से आपके आने वाला है reading comprehension, इसमें आपका lesson 9, birds eye, lesson 10, a great social reformer, lesson 11, the finishing point और उसके बाद lesson 12, beyond barriers, ये आपका आएगा, ठीक है, इसमें से आपका scene passes आएगा, फिर इसके बाद madam चाहें या sir जो भी आपके class में पढ़ाते हों, वो आपको revision lesson 3 और 7 भी दे सकते हैं, इसके अलावा इस बार एक नई चीज, reading comprehension में unseen passes आएगा, ठीक है, unseen कहने का मतल ये है कि कोई भी एक passage जो आपने पहले पढ़ी ना हो, वो आपको उठा के दे दी जाएगी, और उस पर base करके कुछ questions दिये जाएगे, उन questions को ही आपको क्या करना है, पढ़ना है, और passage में से खोच-खोच के answer लिखना होता है, ठीक है, तो इस बार एक नई चीज, unseen passage भी pronouns, sorry, punctuations, pronouns, correct forms of verbs, present continuous tense, ये आपको पढ़े नहीं होंगे इतने, इसमें से कुछ तो आपने पहले वाले second semester में भी पढ़ा होगा, वो आपको class में जो teacher पढ़ाएंगे, वो आपको बता देंगे कि किस तरह कितना पढ़ना है, लेकिन अगर हम कहें कि topics क्या क्या रहेंगे, तो यही topic रहने वाले हैं, इसके बाद अगर हम writing skill की बात करें, तो writing skill में visit to bendal church, या फिर Jew, उसके बारे में लिखना होगा, describing picture, कोई picture दे दी जाएगी, उसके बारे में लिखना हो सकता है, या फिर writing biography, describing experience, यहाँ पर जो आपके teacher होंगे, English teacher होंगे, school के, वो आपको बताएंगे कि कैसे इसको करना है, इसके बाद अगर हम दूसरी किताब की बात करें, Wings की, तो Wings में इस बार आपको page number 131 से लेके 175 तक करना है, ठीक है, तो आपने क्या-क्या देखा, आपने first summative का syllabus देखा यहाँ पर, ठीक है, first summative का syllabus, फिर आपने second summative का syllabus देखा, और उसके बाद फिर आपने third summative का syllabus देखा, English का class 5, ठीक है, ध्यान रखिएगा, यहाँ पर जो main topic है, वो मैंने बता दिया है, लेकिन teachers इसको अपने हिसाब से ठीक करेंगे, आसा है, आपको यह वीड आपको आगे रखने में, तो अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो, और आपके लिए प्योगी हो, तो वीडियो को लाइक करना, और चैनल को सब्सक्राइब करना, ना भूलें, और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर सेयर करें, इसके साथ, थैंक आप सबको बहुत बहुत थन्यवाद